हेलो फूल्तन है विल्तों टो माई इस्टेडी सीचनल दोस्तों आज मैं बता रहे हूं मानो कंकाल तंदर यानि हीूमर इसके लेटर सिस्टम जिसके अंतरगर 206 हड्या आती हैं इसके पहले लानो कंकाल सेंतर के पार्ट वन में आस्तियों का वर्की करण के बारें बताएं कि आस्तियों को किनी भागे बटा गया है जिसे लांग बॉन, सार्ट बॉन, फ्लैट बॉन, यानि बेडल, और विवस्तियों, इर्गुलर बॉन, सुझे मॉएड बॉन, सिक्कें तो इस वीडियो को आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर करका जरूर देख लिजिए और दोस्तों कंकाल दो रुप से बना होता है वही कंकाल एंड अंता कंकाल के अंतरगत हमाई नाकूल एंड बाल आते हैं जो क्यूरतिन ब्रोटीज से बना होता है कभि को वही पुछ लिए आता है कि नकुर एन बाल कि से बना होता है कि रेटीन प्रोटेन से बना होता है कि कि बाग में आते है तो आते हैं । प्रोटीन प्रोटीन से बनाउ होता है जो कोणल अस्थानों पर यानि जैसे की स्वास नली कि छले और नाक के गुहां पर इससा पहा जाता है अस्थि होता है वह कठोर होता है कलसीय फास-फोरस, मैंगीसियम in-सब से बना होता है जो हमारी यह लंबी लंबी अस्थियां है हात पर खोपड़ी यह सब बनी होती है ठीक है अक्सा जोड़ो पहा जाती है जो गद्दे के रुपे बनाते हैं जो चोटों से रचा करती है ठीक है तो चली जानते हैं यह मानु कंकाल तंत्र यानि हीमन इसके लेटर सिस्टम 206 हडियों को दो भागों में डिवाइड किया गया है अच्छी कंकाल यानि एक्सियल इसके लेटर इसके अंतरगत 80 हडिया आ आती है और इसके लेटर सिस्टम को भी दो भागों में डिवाइड किया गया है अपर लिम एन लोवर लिम अपर लिम यानि उपरी अग्रा जिसमें अंतरगत हमारे दोनों हाथ अकंधे और यह हसली जो होता है क्लेविकल आता है जिसके अंतरगत 64 हडिया आती है एंड दू सबसे पहले में बात करेंगी अच्छी कंकाल यानि एक्सियल इसके लेटर सिस्टम यानि एक्सियल इसके लेटर के बारे में जिसके अंतरगत 80 हडिया आती है तो इसके अंतरगत कपाल यानि इसकल आता है जिसके अंतरगत 29 हडिया पाई जाती है एंड मेरु दंड वर्टी लिब्र कॉलम इसमें 26 यानि 33 हडिया पाजाती है 26 वैसको में 33 बच्चों में और पसलिया आती है रिप से जो हमारे उरुस्ति के साथ दोनों तरफ बारे बारे जुड़ी रहती है इसलिए इसमें 24 हडिया यानि बारे जोड़ी होती है कुल पुछेगा तो 24 जोड़ी में एक उरोज्ती होता है यानि इस टर्णुम जिसके लगकर जिसके साथ पसलिया जुड़ी होती है एक संख्या में होता है तो इस प्रकार एक इतना मिलकर के असी हड़ियों का निर्मा करती है अच्छी है कंकाल यानि एकसियल इसके लेडल के अंधरगत तो चलिए जानते हैं इस कल के पॉइंट पर विशेश रुप से ध्यान देने वाली बात यह है कि जहां भी इसकल पुछेगा उसके अंधरगत हिंदी में चाहें कपाल लिखेगा चाहें खोपड़ी लिखा है लेकिन यदि इंग्लिस में इसकल लिखा है तो उसके अंधरगत 29 हड़िया होगी 29 नदे करके कभी 28 दे देता है कभी 29 दे देता है इस तरीके से झाल, करके कर दो होगी 29 दाहें झाल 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 पहला है मैनुब्रियम दूसरा ग्लेडियोलस तिसरा जीफाई मैनुब्रियम जो होता है वो सबसे उपर का जो सबसे चोड़ा भाग है वो मैनुब्रियम का भाग है जिसके अंतरगर्द जिससे हमारा जो हसली होता है जो हमारा क्ले की नम यानी की क्लेविकल जो हड़ी होती है हसली जो होता है जो हमारे इसके पुला से जोड़ती है और उरस्ति के मैनुब्रियम से निकलती है जोड़ी होती है जोड़ी जोड़ी रहती है लिए इसके नीचे यक्रित अमासे पितासे और तिlla अंट्रिक अंग सुरचित माँदा आर्चित रहते हैं ठीक है यहां में इसकल यानों के 29 हडियो में incent ₹ вещи छेहरा के कुछ हडियों के नाम बता रहे हुए जो अक्सर कभि कभि हमे पुछ ली जाते हैं, chief उनको का नाम दे कर'' तो पहले मैं बता रही हूँ Kita है 는री यानि Bakero फ्रנ्टल लला तास थी जो हमारे सामने का मात्थे वाला भाग होता है तो हमारा फ्रंटल भाग होता है ठीक है। और दुसरा है प्रेटल जो इस पासवास्ति भी कहते हैं इसजे आधे हमारे फ्रंटल के पीछे दोनों तरफ होता है तिसरा है टेंपूरल इसे संखास्तिया भी बोलती है यह भी संख्या में दो होती है दोनों कान के ऊपर दोनों दाय बाय दोनों हिस्ते में होता है तीक है यह भी संख्या में दो होता है और चवता है आकसी पिटल यानि जिसे जत्रु कास्थी भी बोलते है एक क्रेनियल की फर्स का निमार करता है जैसे कि चित्र में दिखाया गया है जो दो पंख निकले हुए है वह यह है इस फेनायट यानि जत्रुकास थी चट्वान इथे मौयट जरजरास थी जरजरास थी क्या होता है एक क्रेनियल के फर्स के उपरी अगले भाग के साथ ही दिवार दथा नाक की चत को बनाती है तो एथा खोपड़ी के कुछ हड़ियों के बारे में जिसे पूछ लियाता है कि कुर्ण भाग बनाती है तो आप बूलेंगे के क्रेंटियल यानि मस्टिस्क में इस तरीके से कुछ जाता है जो हमारे मध्य मस्टिस्क में पायाता है तो इसके इसके अलामास भी आप चली जाती है तो आप चली जाते हैं चेहरे के चवदर हड्यों के बारे में तो दोस्तों चेहरे की कुछ हड्या जो हमारे एजाम के लिए इंपॉर्डित है यहाँ पे चवदर हड्यों के नाम में पदसित की हूँ जिसमें से नेजल जो है हमारे नाक के पूल का निर्मार करता है एक जाएगोमेटिक जो आँकों के नीचे का भाग बनाता है, ये भी संखिया में दो होता है, जो संखिया में एक होता है, और नीचेला जबड़ा होता है, ये नारी का भाग होता है, यही सबसे important है इस चेहरे के हड़ी में, यह हमारे सरीर की सबसे मजबूत हड़ी है मैंडीवर, ठीक है? सबसे मजबूत हड़ी है, और कभी-कभी कोश्चत के पुछा जाता है कि हमारे खोफड़ी के अंतर, कौन से हड़ी का ऐसा बहूंग है? जो गती सील है. देखेंगे, कि जो कोस्टन है यहां से मेंडिबल से बनते हैं, कि हमारे सरीर के सबसे मजबूत हर्डी कोन है, तो मेंडिबल निचला जब्रा नहीं दिया रहेगा, तो सिध्य आप जब्रा एंसर देंगे, लेकिन वहां पर इंगलिस वर्जन जरूर ध्यान देंगे, ठीक्त है, तो यह हमारे खोपड़ी का गतिसील हड़ी भी है गतिसील भाग भी है यानि और हमारे सरीर की सबसे मजबूत हड़ी भी है तो यह एक्जाम पॉइंट के लिए भी इंपॉर्डिट है तो हमारे चेहरे के हड़ी वस इसी को आपको याद रखना है और सब इतना नहीं करें लिए दोता है नांग के सभी सबूदे के एक तरफा दिवारबनाते है इम पेलंटाइन में नकसी जानग के सबसे भाग, जो ज्यह दों होता है दोता है यह बनाता आख गोड़ा जरा रिए कमशनित93 भाग व इंलिए उधर का फागु बनाता था 次 की आ नक के मिछें तो इस चेहरे की कुल 14 हड़ियों में से आपको एक हड़िय को भी से शब्सक्र ध्यान दे लखना है मैंडीबल जो आपके सरीर की सबसे मजबुत हड़िय है और खोपड़ी की सबसे गतिसील हिस्सा है next है कान की हड़िया तोनों कान में, प्रतिय कान में तीन-पीन हड़िया पाए जाती है। तो मैलिस इनिकस इस टेपस इस तो याद रखने के लिए M-I-S सार्टिक यव-I-S मिस यानि M से मैलिस I से इनिकस S से इस टेपस ठीक है? तो इसको ध्यान में रखें अब मैं अच्छी कंकाल के बात कर चुकी है अब मैं बात कर रही है अनुबंध्य कंकाल और पेन्डी कुलर इसके लिटर जिसके उन्तरगात 126 हडियां आती है इसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है इसको अगरात दोनों हाथ दोनों पेर की हडियां आती है तो दो पार्ट में जिवाइट किया गया अपर लिव जिसमें दुनों हाथ और कंधे आते हैं लोर लिव दुनों पेर और कुले आते हैं तो अपर लिव कि हम पहले बात करते हैं जिसको अगरपार या उपरी अगरांग भी कहते हैं इसके अंतरगत 64 हडिया आती है ठीक है या यानि एक हाथ एक कंथे के तरफ 32 यानि दुर मिला करके 64 हडी तो सबसे पहला हडी इसमें है clickable इसी color bone भी कहती है ठीक है इसे क्या कहते है color bone भी कहती है जो हमारे रोस्ती के सबसे यानि इस्टानल्य के सबसे उपरी हीसे से निकल करके हमारे गर्दल के अस्थी इसके पूला से मिलती है ठीक है या हस्व retina है एस अज्छा में दो होती है जे दुसरा इसके पुला यह कंदो के ब्लैर्ड्स हैं दोनों तुर्प होते हैं जो तिकोनी आकार के होती है चप्टी अस्ती है यह भी संख्या थी है humorous यह दोनों बाजुों की उपरी भाग की लंबी अस्ती है दोनों तोन topics एक एक पायाती है दोनों हाथों में, दोनों बाजियों में, इनकी संख्या में दो होती है Radius, ये दोनों बाजियों के अंगूठे की ओर की हडिया है जो हमारे बाजियों है, उसके अंगूठे की ओर की हडिया जो है जो वहां से इस्टार्ट होरके हमारे कोहनी तक जाती है द्यक्ष्ट है यह चोटी उंगले की बाज़ू की हद्धिय जो बाशनी तक जाती है यह बहु यह रखकिय। ठीखे थैखे तरह एक कारपस हदिया कलाई पा जाती है यह भी प्रते कलाई में आठ हडिया Academicारी स्दूमिलाकत के शोले समस्फन सहा जो है 16 जैसा कि निंगाया प्रते कीया मेटा स्वाप कारपस हाना के मेटा मेरे साथ ह्तेल से Qm3-4 देहीत बिदो मुलती है तो उससी यहाथ हथेली आझने मेटा कर्पक्र पांच हडिया आती है याय metre METARPORPAL वोती है तो कुर्मिला करकी दर्श हुआ है ती नियार हाथ की उंगलिया तो प्रतीक हाथ की उंगलीओंगें तिन धाटियों पजाति आ छूबत! चूैभप JOHN 4 मिलाइन नें नियुक्षू अंगलीये तिन धाटि पाके यह 74 धाया हसे अंगली तो कि इसे के अंजघाट , Caribbean के अंजघाटगत मैंने करें वह दाति हूं अब बात कर रही हूं रोर ले में आनी पस्च पार आनली निचले अगरांगी की ठीक है जिसे के अंतराद बारसट फ़डिया पाती है बारसट तो कोल कोल्सी है सबसे पहला है पेलडवीक जिसे ओसा कोसा बहुते है जिसे श्रोडी मेखला की हडी बहुती है भी तो हमारे इसमें सेक्रन और काक्साई जो हडिया होती है यह जुड़ी रहती है ठीक है यह तीनों हडिया कुले के खारी अस्थान की तरह किलमचिक अकार बनाती है कुले की हडिया एक्सियल अस्ति पजय के साथ जुड़ी रहती है ठीक है किसके साथ एक्सियल जो हमारी रिड़ की हडिया है सबसे अंतिम रीड की हड़ी की सबसे अंतिम छोड जो होती है वो इसी में आकर जुड़ी रहती है ठीक है नेश्ट है फीबर जो हमारे जान की हड़ी है जिसे उर्वास्थी भी करते हैं ठीक है यह हमारे सरीर की सबसे लबी हड़ी है निस्ट हे पटेला, यह हमारे जो गुटना होता है, घट्नी पर धक्न आकरिती है, जो हमारे गुटनी को गती पिदान करता है, वो गुटना पर एक कारणोडा होता है, जिसे पटेला तिक है, दुनों पैरों में, दुनों घुटनों में एक एक होती है, ते भी संख्या में दो होता है, तिक है, एन निए टीबिया, जो हमारे टांग की प्रमुक हड़ी है, यह क्या करते हैं, फिविला के मधवर्ती इसीत होती है, और यह अंगुठे की, जो पैर की अंगुठा हिए यह हमारे पैर की सबसे चोटी उंगली की तरफ की हर्डी है थीक है यह पतली हर्टी है यह टिबिया से पतली होती है नहीं होती है नहीं होती ॥े दो रूपायों एक एक संख्या में दो थीक नेक्स्ट है टारेिस यजिए हाथ की कलाई को कारपर्स मोलते हैं इस तरह किराए में को एंकल्ग यानि उसमें टारस ficou यजिए करकॉलर्स बच्भी में ऊक्ति जो को कारपर्स बॉलते बिद्ग हटिया पाई जाती है प्रतेक पैर में तो खुल मिला करके 14 हडिया हुई ठीक है दोस्तों यहां में ध्यान रखने वाली बात है कि हाथ की कलाई को ब्रिष्ट एंड जो पैर की कलाई होती है उसको एंकल बुला जाता है तो पैर की पाऊ में जो है मेटा टारसल हड़ी बलती है उसको यह भी पाऊ की लंबी लंबी अस्तिया जो होती है जो हमारे उंगलियों से जुड़ी होती है यह पांच-पांच की संख्या में होती है जैसे हाथ की पंजे में पांच संख्या पाजाती है मेटा करपल्स की उससे पैर की पंजे यानि चौदर हडिया पाजाती है पर्तेक पर की यसे चार उंगलियों में 3 ती एन अगुठे में दो हडिया पाजाती है कुल मिला करके चौदर दोनुप पर मिला करके 28 हडिया इस प्रकार लोर लिवें भी 62 हडिया पाई जाती है 62 हडियों के बारह मेरे बात कि तो अपर ली ए लोर लीव मिला करके 126 हडिया हुए हमारे अनुबंदी कंकाल अपर डेकुलर कंकाल में और 80 हडिया के एक 50 कंकाल इसके लेटल में 80 हडिया 126 हडिया इस प्रकार हमारे साही चॉछे 206 हड़िया की पुरे नाम मैंने आज इस विडियो में बताया तो आपको पता हो क्या होगा कि 206 हड़िया कहां कहां पाई जाती है तो इसमें से तीन कोस्टन सबसे इंपॉर्डेंट बना कि हमारे सरीर की सबसे बड़ी हड़ी कोन है तो फीमर सबसे छोटी हड़ी कोन है तो कान का इस्टेपीज सबसे मजबूत हड़ी कोन है तो हमारे दाड़ी वाला पार्थ है निकला जबरा यानि मैंडिबल ठीक है एंड हमारी अस्थिया किस से बनी होती है हमारी हमारी अस्थियाँ निकल कर कमी होने से हमासे ہड़ीह कबचोर होने लगती है एंड है अस्थियों के अध्याट को आस्टियोलाजी मोलते है यह भी important चीज यहां से बनी होती है स्योजी उत्अ करों SAY कि गुदक से बनी होती है तो देट स्योजी किT अपास है ऐसाई उतक चाहती है के बारे हो तो तार्साग या बीच कांसेलिश सब्सक्राए सर्ण सर्ण कंपैक्ट टीसूं जो है यह थार्साग हुआ डाद के भाय कांसेश हड्ी है यह खाड़ी होते हैं समय सभीक भाहर को समालती है इसी करह माँ अच्छी सी खाड़ी हो सकती है कि प्रकार से कोच सकता है की पstepर की कोई सी हो चाड़ी हो ते हमी समय सभाय के सब्सक्रebra toast राड़ी हो दें सेमने साल चाहा करती है तो कौन हमारे पैर की सबसे बड़ी हट्डी कोम क्यिंक है यह जो है के हाओ हमारे फ्री जो है नियुक होती है झाल सलिह के बाहर को पीछे जमीन की सधीड़र होती है यानि है इसNY से जीरु होने कि युडित के युडिय। सब्सक्राइब करें ची रचाइब के याकुर रचाल युडिय। पैर का केंद्र है जो हमारे पैर इंकल का भाग है केंद्र बिंदू की तिबिया को सहारा जो हमारे मोटी वाले हड़ी है पैर की उसको सहारा दिने का काम करती है ठीक है एक वो पीर्यार सी जुड़ी हुई हर्थी निकली हुई हर्थी जो सामने चेतरी में दीख रहा है बीच में छोटा सा वह नेवी कूलर बीचमय हर्थय से तीनुं Beyond हर्डिय के रिर संखेifornia की है दूना कkęए चित्री करें के ठीटमुmar के जो पुछे पाइंगे फार्म की ए जो पेछे शुरुषे , जो पीछे से न्युह है चुछे के सब्off lawnפ Norm09 है ठीक है इसलिए इस प्रकार पैर की मिट्टार सा ज़डिया हुई इसको याद करने का ट्रिक मैंने बनाया है CC TNC यानि नीचे की केलकेनियम कीवायट को याद करने की CC TNC उपर की यानि TNC उपर वाले की सब्सक्राइब नीचे की CC उपर का TNC इस प्रकार साब याद कर लेजिए जिसमें से क्यलकेनियम जो है सबसे बड़ी हड़ी है पैर की ठीक है जो मेटा टार्सल होती है वो पांच-पांच की संख्या में होती है दोलो पैरो में और यह पुझा मिला के दस होता है मेटा टार्सल की प्रथम हड़ी सुच में तथा लगू और दूसरा सबसे लंबा होता है ठीक है एक मिला की के करपस हड़ी कि उस पत्रथमारे पर्थेक आसषुक्स में नाम दे दिया जाता है कहां पर पर पाए जाती है तो उस में आपको ऐसाई लगाने दिकत होती है तो इसको भी ध्यान में रखेगा तो उपरी पंक्ति में कारपस बाहर से भी ज़की और कोंको से होती है इसके फायर लियोनेट ट्राइक विसी फॉर्ड ठीक है ऐनने में पंक्ति में ट्रिपेजियम ट्रिपीजाई केपीटेट हैमें तो इसको दोचाइबर यानि इसके लेटर सिस्टर की दो से च्छी हड्यों के बारे लिए आई होग कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा अब हड्यों के अस्थान और संख्या और किसमें कितनी संख्या पा जाती है इसको लेकर कि आपके सभी डाउट के लियर हो गए होगे तो दोस्तों मैंन जबाब मिला था तो आपको डाउट भी क्लियर हो गया होगा तो सबसे बड़ी हमारी यानि सबसे लंबी कोन है फीमर जांकी जिसको उर्वास्ती भी बोलायाता है कभी-कभी इसके नाम से भी एंड सबसे मजबूत कोन है मैंडिबल है निटला जबरा एंड सबसे चोटी सब्सक्राइब बनाया रहती है कठोड़ता प्रदांग करती है और सिसु वावस्था में हमारे हडिया उपास्ती से बनी होती है उपास्ती कोमल होता है इसलिए हडिया उसमें मोड जाती है ठीक है एंड बड़ी होने पर ओ करसिया फास्परवस से मिलकर मजबूत हो जाती ह सा लगा मुझे कमेंट पास मुझे बता ही वीडियो को जादर स्यादे अपनी दोस्तों तक भी जनकारी पहुच सके तो दोस्तों यदि आप चैनल पर पहले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए और ऐसे वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइक्टन को प्रेस करना न चैनल को जो हुआ हैं तो जो दòngाम को जो ईख्यार संदिता हैं कि तो चैनल को झानाए हैं तो चया जाöntवर आपक्पार सबस्तों पस्क्तों तो प्रेस के लिए All Comic幸争ता हैं